नवश्कार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है ठंडे पानी से नहाना कई बिमारियों का बहतरी निलाज है जबकि कई लोग गर्ब पानी से भी नहाना पसंद करते हैं जिसे होट वाटर थेरेपी कहा चाता है लेकिन क्या कभी ऐसा हुआ है कि ठंडे पानी में नहाने के बाद आपने थर्मल शौक महसूस किया हो दरसल नहाने के पानी के तापमान के लिए हर किसी का व्यप्तिगत पसंद है बात करें ठंडे पानी से नहाने की तो विशेशग्य को नुसार ठंडे पानी से नहाने से पहले थोड़ा सतर करें एक रिपोर्ट के मुताबिक ठंडे पानी से नहाना सभी बिमारियों का जादू इलाज नहीं है जब ठंडे पानी से नहाते हैं तो हमारा पहला रियक्शन इससे दूर जाने का होता है यह लगबग ऐसा है जैसा हमारा शरीर सिस्टम स्विच को सर्वाइकल मोड में बदल देता है ठंडे पानी से लगने वाला जटका आपके सर्कुलेटरी सिस्टम को ओवर ड्राइव में डाल देता है यहां सभी जरूरी अंग स्थित होते हैं यहां गर्मी बनाये रखने के लिए ब्रट तेजी से फ्लो होने लगता है यह आपकी तवचा के पास सर्कुलेशन को रोकता है रग्तप्रवा की यह तेजना आपके समगर स्वास्त के लिए अच्छी है इतना ही नहीं विशेशक्द्यों की माने तो ठंडे पानी के लिए शरीर की बढ़ी हुई प्रतिक्रिया अस्थाई रूप से मेटाबॉलिक रेट को तेज करती है उर्जा खर्च करती है और एक्स्ट्रा कैलरी भी बर्न करती है वहीं दिल की बेमारी के लोगों को ठंडे पानी से नहीं नहाना चाहिए ठंडे पानी के प्रतिव आपका शरीर की प्रतिक्रिया दिल पर अधिक प्रभाव डालती है और इर्रेगुलर हार्ट बीट का कारण बन सकती है यह आपके दिल के लिए बहुत खतरनाक है